यशो मती मैं आके नंदे लाला साक्षाद कुबेर भगवान आये हैं गोकुल को समरिद्ध करने हैं? सब विस्तार से बताती हो आप बैठो तो सही कुबेर महराज चलो जोड़ी बनाते हैं मुझे तो किसी ने ना चुनो, मैं क्या करूँ? अरे सुबल, तुझे तो सबसाए महतपूर भूमी का निबानी है जो भी उस चटान को छुकर तेरे पास सबसे पहले पहुचेगो वो जीत जाएगो अरे भूमी करूँ कर दो भूद कर दो आज है जाओ हम तो बात पीछे रहे गए चिंता मत करो काना दोड़ के आरब में ही सारे शक्ति लगाने से खारने के हाशंका बढ़ जाती है देखो वो दोनों ठक रहे हैं यही समय है अपनी काती बढ़ाने का लो हमारी जोड़े सबसे पहले पोच गए देखा मेरा बल दाओ का बल दाओ वो देखो मैया अपने परिवार या अपने सखाओं के साथ या किसी ऐसे व्यक्ति के साथ जिसे उसकी आवसकता हो बाट लेनों चाहिए ताकि सब के पास परियाप्त हो और किसी को भी खचु कमी ना हो किसी को वस्ति के बिना रहना आना पड़े भोजन के बिना सोना आना पड़े लग तो है इससे भूख लगी है मेरी और क्या देख रहे हैं तुम्हारी पटली में कुछ तो होगा देदो उसे मेरे नहने महिया ने क्या की थी जता हम किसी और को देते हैं ना इससे अनिक गुना नारायन हमें बापिस कर देते हैं कर देते हैं ओ हो अंजी मेरो टी थी पर वो तो में खागो अब तो बस मेरे हाथ में माखन लगा रहे हैं गोहें कर दो क्या में हाथ क्यां फो अजय दो किस नए क्या लुदत क्या कर दो क्यां प्यां क्या तुम्हें देने के लिए में पास कुछ नहीं है अब आप ही बताओ कोई दो गुना मुल्य देगो तो हम सीगर ही तनवान बन जाएंगे कि न पर कोई दो गुना मुल्य देगो ही क्यों हो सकता है कि उनके पास अधिक धन हो या उनकी तीजोरी में समान आ रहा हो या फिर उन्हें भलाई करने का रोग हो हमें तो आम खाने से मतलब है ना नंदराज गुटलिक इनके हमें क्या लेना देना मैंने तो निर्नल ले लियो है कि उसकी सर्थ मान लोगी बस नारान को साक्षी मान कर जब प्रन ही तो लेनो है कि सारा का सारा दूद, घी, माखन अपसे केवल उनहीं को देना है मैंने बस इत्ती मांग रखी उसने हाँ, आपको विश्वास ना हो रहा हो, तो गुकुल में किसी से भी पूछ लियो दो गुना दाम दियो है परमानन जी ने, इसलिए तो सब के सब आनन के सागर में गोती लगा रहे है हे नारायन, सुनी है, गाओं वालों को दो गुना लाब हो है आज पर मैं तो माखन भी ची ना पाई, क्योंकि हाट जाने के लिए कोई साधन ही ना मिलो मुझे ये नाया माखन, अभी अभी बनायो है मैंने प्रती दिन जो माखन निकालती हूं, सबसे पहले आपको चड़ाती हूं ये सोचकर कि कभी तो आपकी कृपा होगी पर चाने, आपका आश्रवाद कब मिलेगा मुझे ये इस पर भी मेरा माखन भिकार हो गयो ना, तो सची कह रही हो कल से भूच में आपको कुछ भी ना चड़ाओगी मैं काना प्रुच्का रखो रहे हूं वानर मराज की भूप क्यासे मिटानी है पतो है मुझे कैसे माखन से पर माखन कहो मिलेगो सावित्री मौसे के घड़ से तो क्या तुम फिर से माखन चुराने की सोच रही हो डाउन मेरे बात प्रश नहीं नहीं उठता इसके अनुमति नहीं दूगा मैं कोकुलवासियों को ऐसा वचन देने की अनुमति ना दे सकतो मैं बिना सोचे समझे कैसे वो किसी अपरिचित व्यापारी के सब्दों पर बिश्वास कर सकते महाराज कोकुलवासियों को अब धन के जाल जंजाल में फसने से कोई नहीं रोक सकता महाराज मैं धन का ऐसा स्वाद चखा कर आया हूँ कि नंद चाहे जितना प्रयास करे अब कोई भी गोकुलवासियों उसके हित वचन सुनेगा भी नहीं महाराज यह बहुत गंबीर बाद है हमें सभा बुलानी होगी है सुधा जशोदा जी आप भी कुछ कहो ना नंदराज से जे अधिक ही सोच रहे इतने चिंदा करने की कुई आवा सकता ना है आवा सकता तो है वैसे तो जब कोई लोब के जाल में फच जाता है तो उसका बहार निकलना संभाव है इन तो फिर भी अपनी दिरिष्टी चोकन्नी रखना और कान गोकुल में होने वाली हर हल चल पर क्योकि मैं नहीं चाता योज चलिया विश्णु अवतार का कोई भी चल मेरे मार्ग का रोडा बन पाए अवश्णु महराज लूप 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 ध्यान रहे परमानंद गोकुल वासियों पर लोभ का प्रभाव हर बीतते एक्षण के साथ बढ़ता चला जाना चाहिए महराज जैसे किसी कबुतर को बिल्ली दबोच लेती है वैसे ही मेरा फैलाया हुआ लोभ गोकुल वासियों को अपने पंजों में दबोच लेगा सब जटक लूँगा इससे पहले कि माखन पीला पड़ जाए उसे आज में तपाकर घी निकाल लेनो चाहिए ना तो पूरा का पूरा माखन बिगड जातो है मैं अभी बोला से कहकर सारे गवाल-गवालिरों की सभा बुलातो है मुझे सब से बहुत महत्वपूर्ण विषय पर बात करनी है मती ब्रस्ट हो गई थी मेरी जो यहाँ चली आई अब कई ऐसा ना हो कि मेरा धनवान बनने का स्वपन धरा का धरार हो जाए सुलचना चिंता मती करो अरे हम सब से पहले तो वे अन्न के बारे में सोचते हैं वे गोकुलवासियों को लोब के फेर में कच्छो अनुचित ना करने देंगे कहा ना मैंने तुम्हें कुछ भी अनुचित करने नहीं दूंगा दाओं तुम्हारा हाँ तो अनुचित वात करने देना दाओं पर मैं तो भलाई करना जाता हूँ बलाई किसी की अनुमति या सामति के बिना उसके या चोरी चुपके माखन का लेना बलाई नहीं चोरी कहलाती है सकाओ तूम ही बताओ किसी भूके प्रानी के लिए होजन की विवस्ता कंड़ा क्या हुतो है बलाई पड़े पड़े माखन सड़ने के स्थान पर किसी का पेट भरे वो क्या होतो है बलाई किसी की मन की इच्छा पूरी करना क्या होतो है बलाई ठेरो ठेरो चोरी करके किस की मन की इच्चे पूरी करोगे तुम और किसकी दाओ। फेल सावेत्री मौसी की। वोई तो चाहती है कि मैं उनके घर आओ। और धेड़ सारा माखन खाओ। तो फिर अगला घर आपका। शन भर तो ऐसा लगो जैसे काना ने मेरे मन की इच्छा सुन ली हो। वैसे कितना अच्छा हो तो यदि सुन ही ले दो। तुम्हार कहने का अर्थ है कि सावेत्री मौसी चाहती थी कि तुम उनके घर भी जाओ। जैसे जानकी के घर गय थे। ये बात तो उन्होंने बहिया के सावने भी कही थी कि मैं उनके घर जाओ। ये तो उनका सभाग्य होएगो। किसी का साव आगया बिगाडते इतने बुरे ना है हम। जे बात तो सही कही है। मुझे भी कुछ अनुचित ना लगता है इसमें। तुम तो सक्तावादी हो मदू मंगल। तुम्हे क्या लगता है। अब बोल भी तो वानर महराज भूक है। वानर महराज से अधिक भूका तो मुझे तू लग रहे हो है। व्यदी काना सच्ची में जैसक वानर महराज की भूक मिटाने के लिए और सावित्री मौसी की इच्छा पूरी करने के लिए कर रहो है। तो दादी के सीख के अनुसार मुझे इसमें कच्छो अनुजितना लगतो। पक्का हम सच्च में चोरी नहीं बलाई करने जा रहे है। सही का दाओ। यदि भूके अर्साय वानर वराज का पेट भरोगे तो इसका असनिय पुन्य तो सावित्री मौसी को ही मिलेगो। इसका अर्थ तो जे हुआ कि काना सावित्री मौसी का घर माखन चुवाने नहीं जाएगो। बलकि उसे दुगना कर देगो। बात तो सही है, तो फिर मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा। पर इस बार हम तुम्हें अकेले नहीं जाने देंगे सका। हाँ, हमें भी पुन्य अरिजित करना है। और माखन भी। लगतो है। देव वानर माराज भी हमारी टोड़ी में समलीट होना साथ है। तब तुम्हें सबको ये काला सिखाने पड़ेगी। सही कहा सका। अच्छे काम का प्रचार प्रसार तो होना ही चाहिए न। तो ठीक है। सिखा दूगो। और हमारी टोड़ी के लाएगी चोर्य विध्य प्रशार तोली। और काना तू बन जाएओ इसका अध्यक्ष। और डाव बनेंगे उप्यादक्ष। मुझे स्वीकार है। चोर्य विध्य प्रशार अंटोली की जाएग। चोर्य विध्य प्रशार अंटोली की जाएग। और सुलो क्या करना है और कैसे। आया कनया रे आया रे माखन का चोर। रोके रुके ना ये सरपट लगाता है दौर। अम सब बात छोप जाओ। मैं भीतर देखता हूँ। ना ध्वनी कोई हो ना पता कुछ लगे। आये चुके से ग्वालो की टोली। चाहे कितना बचाओ छिपाओ कही। सारा मखन ये कर जाए खाली। मुख से तो लगता है सरल ये बड़ा ये बड़ा। भीतर से चंचल ये छल से भरा। है ये नखट बड़ा चिक्चोर। इत्ती उपर टांग रियो मासी। काना सच्च मैं आगे हो तो मैं तो धन्य हो जाओंगी। हाााा 걸로 कुछ पर mail knapp के जाए जाए ऑ्राव। बięहा येद्ट sm spins के चाए जसो कर दोपनानेय अवे बड़म ये च mort भीत away मन तो करता है सारा दूर धही माखन उसे बुलाकर अपनी हाथों से खिला दी मुझे बुलाना भी चाहती हो और अंचानी में मेरी लिए कटनाई भी बढ़ा रही हो पर मेरे यहां क्यों आएगा काना इससे अच्छा तो यही होगा कि कल माखन बीचने के लिए तहीं से सकट का प्रबंद कर लूँ छुप जाओ छुप जाओ वैसे भी वो ठैरा राजकुमार एक साधारन गोपी के यहां का माखन काहे खायेगो तु भी बावली हो गई है सावित्री काना आना भी चाहे तो इत्ती दूर आयेगो कैसे कैसेर तो ओम येव чисरे ओम्यां कातक कैसेरी प crispy से से सावित्री कैसें का पिसका प्रश्स ग। और सुआ है कैसेरी कैसे आना भी प्रदार छ्को कैसे कैसे से सावित्री सब खड़े हो जाओ सच्ची मैं अबे कितनी पावली हो गई हूँ ना जब नंदोमन के और जाई रही हो तो काना के लिए थोड़ा सा माखर ले जाती हो आना क्या है यह मेरा स्वपन है या फिर जी सारे बालत यहां क्या कर रहें काना के साथ क्या जान के सर्त कह रही थी काना यहां पर माखन चुराने आया है मुझे स्वयम जाके इसे माखन खिलाना चाहिए ते जरे चलो तावितरी मौसी के वापिस फ्लाटने से पहले मैं कारिय सम्माव करके वापिस इभी जानू है कोई पकड़ी मत द्याना यह मुझे देखके भागो तो ना ना यह जो कर रहे है जैसे कर रहे है मुझे करने देना चाहिए हेन अरे महियो प्लाटने今天 कर दो कडे जोस्ट उलाटने चाहिए ना जानने कर देने कहां प्लाटने करेद से बां में अरे मुझे है झाहिए